राश्ट्रिय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशेक्षन परिशत के केंद्रिय शैक्षिक प्रध्योग की संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारा प्रस्तुते रागों के संक्षिप्त परिचे सहित रागों की स्वर्मालिका और स्वर्मालिका पर आधारित रचनाओं क आदर्श गायन को प्रस्तुत करती शंखला राग रसबर्से कि आज राग रसबर्से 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 कि नमस्कार साथियू राग रस बरसे इस शंकला में आप सबका स्वागत है संगीत के अध्यापक और संगीत के विद्यार्थी ये बात अच्छी तरह से जानते हैं कि संगीत की पाठ्थे पुस्तकें संगीत शिक्षन में महत्व पुर्ण भूमी का अधा करती है अध्यापक गण पुस्तकों की साहता से विद्यार्थियों को लगभग सभी पाठ चिखा सकते हैं जैसे सरगम क्या है, स्वर किसे कहते हैं, कोमल स्वर और तीवर स्वरों की परिभाशा क्या है, वादी और समवादी स्वरों का अर्थ क्या है, थाट की परिभाशा, राग की परिभाशा, राग की जातियां, आरोह, अवरोह, पकड का ज्ञान, आदि, पुस्तकों की सहायता स सीखा जा सकता है किन्तों अध्यापकों को सबसे अधिक कठिनाई आती है रागों की सर्गम को सिखाने में रागों की सर्गम का गे रूप विद्यार्थियों को पुस्तोकों के द्वारा सुनाया नहीं जा सकता है क्योंकि उसके लिए रागों की सरगम को गा कर प्रस्तुत करना जरूरी होता है इसलिए ये आवश्चक्ता अनुभव की गई कि रागों की सरगम की आदर्श गेयर रूपों को आडियो बुक्स यनि कैसेट पर ध्वनी पुस्तकों के रूप में तैयार किया जाए इन ध्वनी पुस्तकों के निर्मान के दौरान ये भी अनुभव किया गया कि रागों की प्रचलित बंदिशों का कथे बहुत ही पुराना है इसलिए बंदिशों की कथे को समसामाई करने का प्रयाज भी किया गया है पंडित विश्णू नारायन भातखंडेजी द्वारा रचित रागों की स्वर्मालेकाओं पर आधारित बंदिशों अर्थात रचनाओं का कथे देश भक्ती पर्यावरण जागरण नैतिक शिक्षा सामाजिक ज्यान आधी विश्यों से अलंकरत किया गया है संगीत के अध्यापकों और विद्यार्थियों से अनुरूद है कि वे शिक्षन के दौरान इंद्वरी पुस्तोकों का उप्योग साहक सामगरी के रूप में करें अब आईए हम सब शामिल हो जाएं इस संगीत मैं यात्रा में और सुने शंकला राग रस बरसे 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 राग रलित राग रलित की उत्पत्ती मारवा थाट से हुई है राग रलित इसमें दोनों मध्यम अर्थात शुद्धम और तीव्रम सथा कोमल रिशब और कोमल धैवत यानि कोमल रे और कोमल ध प्रयोग किये जाते हैं अन्य शेश सभी शुद्ध स्वर लगते हैं इस राग में पंचम यानि प वर्जित स्वर है अर्थात प का प्रयोग इस राग में नहीं किया जाता है इस प्रकार इसके आरूह और अवरूह में छह छह स्वरों के प्रयोग होने के कारण इस राग की जाती शाडव शाडव है इस राग का वादी स्वर शुद्ध मध्यम यानि शुद्ध मह और सम्वादी स्वर शडज यानि सा है इस राग का गायन समय रात्रि का अंतिम प्रहर है राग ललित के आरूह अवरूह और पकड इस प्रकार है सबसे पहले सुनिए आरोहु नीरे गाम मामागर मागर आ और आवरोहु सानी नार मादामा मागर रेसा इस रा की पकड इस प्रकार है नीरे गामाग मादामाग मागर रेसा अब प्रस्तुत है राग ललित की स्वर्मालिका जो एक ताल मध्धिलय में निबद्ध है इसमें बारह मात्राएं होती है पहले प्रस्तुत है इस राग की स्वर्मालिका की स्थाई मादा मादानी मादा मामा गामा मामा गरे मादा मादानी मादा मामा गामा मामा गरे आपिए भी ने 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 मा हैं der मैं तरूम वाम अगारी ने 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 वाहरी ने मा तरूम में तरूम अब प्रस्तु थे इस स्वर्मालिका का अंतरा हिुआर, मीखें देगाध स्वर्मालिका का अंतरान तरीकों प्रस्तू थे इस स्वर्मालिकाल ma मादा मादा निर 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 नितकता DI अभी आपने सुनी राग ललित की स्वर्मालिका अब सुनिये इसी स्वर्मालिका पर आधारित एक रचना बोल है भूर का होता आगमन पहले प्रस्तु थे इसकी स्थाई भूर का होता आगमन भूर का होता आगमन देखो प्रकाश गदन देखो प्रकाश गदन बोर का होता आगमन बोर का होता अब प्रस्तु थे इस रचना का अंतरा प्रकाश गदन बोर का गदन बोर का होता आगमन बोर का होता अभी आपने सुनी राग ललित की स्वर्मालिका साथ ही सुनी इस स्वर्मालिका पर आधारित रचना आगमन बोर का जए इस रचना आगमन बोर का प्रस्तु थे इस रचना कर दो कर दो कर दो कर दो